हेलो दोस्तों, आज हम एक शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं जिसका नाम है Mufin Green Finance Limited. ये क्या है, एक हमारे व्यूअर है, उन्होंने COMMENT किया था कि इससे रिलेटेड यहाँ पर वीडियो बनाई जाए, तो उसी से रिलेटेड मैं यहाँ पर अपडेट कर रहा हूँ, यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ। और अगर मुझे कुछ स्टॉक्स अच्छे लगते हैं जहाँ पर वैल्यू दिखाई देती है या फिर आ, क्या हो सकता है उससे रिलेटेड मैं हमेशा वीडियो बनाता हूँ। तो सेम स्टॉक ये भी है Mufin Green Finance Limited. इससे रिलेटेड हम आज एनालिसिस करेंगे, हम देखेंगे बिजनेस मॉडल, हम देखेंगे इसका चार्ट पैटर्न, हम देखेंगे कि क्या लेना चाहिए क्या बेचना चाहिए, उस सब चीज़ों से रिलेटेड हम बातें करेंगे। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे channel I am small cap investor को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए ताकि इस तरीके की वीडियो मिलती रहे। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन देते नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है और सीखने के लिए आपके लिए वीडियोज है। ओके, और अगर आपको लगता है कि हम आपके कुछ भी यहाँ पर थोड़ी बहुत भी वैल्यू एडिशन कर रहे हैं आपकी नॉलेज में, तो आप SUBSCRIBE करिएगा और SHARE करिएगा। क्यों? क्योंकि आप देखिए कल वीडियो बनाई थी, सब डरा रहे थे, ठीक है, मैंने आपको कहा था रुके रहिए रुके रहिए, कहीं नहीं जा रही मार्केट। मैंने पॉजिटिविटी गिनाई थी, लोगों ने नेगेटिविटी गिनाई थी केवल एक, वो हमें भी पता थी, बट पॉजिटिविटी क्या है वो मैंने आपको बताया था। और मैंने आपको बताया था कि एक और दो दिन के अंदर मार्केट रिकवर हो जाएगी और आज ही मार्केट रिकवर हो गई और ऐसा ही होता है। कल जिन्होंने बेचा होगा क्या उन्होंने आज खरीदा होगा? Just go and ask them कि क्या खरीदा सब आपने, तो आपको क्वेश्चन का आंसर मिलेगा नहीं हमने नहीं खरीदा। तो ऐसा ही होता है। तो SUBSCRIBE करिएगा, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए। और अगर सीखना है तो देखिए वीडियोस तो है ही, आप बारीकियां सीखना चाहते हैं, क्यों क्या कैसे किस लिए, लेवल्स पहले ही से ही जानना चाहते हो, ठीक है ना, कैसे मैंने अपने आप से ही आपको बता दिया कि ऐसा हो सकता है, सेम नॉलेज चाहते हो तो आप क्या कर सकते हो, हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। Basics to advance technical research, fundamental, क्यों लेना है क्यों बेचना है, कैसे क्यों क्या किस लिए के जवाब मिलेंगे। और बीस हजार रुपये का कोर्स है। ओके, इकतीस तारीख तक इसकी फीस अठारह हजार है। क्यों? क्योंकि हमारे दस हजार सब्सक्राइबर्स हुए थे तो हम मैंने दस परसेंट का ऑफ दिया। और एक तारीख से इस कोर्स की फीस पच्चीस हजार रुपये होने वाली है, ठीक है। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। और याद रखिए कोर्स को करने के बाद रिग्रेट नहीं होगा आपको, ठीक है। एक साल जैसे मैं कहूँ उसके अकॉर्डिंग एक साल मेहनत कर लीजिएगा, ठीक है, एक्सपीरियंस ले लीजिएगा, फिर आपको किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इसके अलावा अगर साथ में काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करें, ओके, कॉल करें, मैसेज करें, व्हाट्सअप करें, ठीक है। कॉल मैसेज करने का कोई पैसा नहीं है, सिंपली आपको पूछना है। अगर हमारे बीच में अंडरस्टैंडिंग बैठेगी, ठीक है, मैं अगर आपकी आ, आपके लिए कुछ वैल्यू एडिशन कर पाऊंगा आपके पोर्टफोलियो में, डेफिनेटली हम गो अहेड करेंगे और यहाँ पर अच्छा खासा काम करते हुए साथ में नजर आएंगे। तो इन नंबरों पे आप क्या कर सकते हो, कॉन्टैक्ट कर सकते हो। वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो हम बात कर रहे हैं Mufin Green Finance Limited से रिलेटेड।
कंपनी करती क्या है, क्या बिजनेस मॉडल है, जानते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए company APM Fin Finvest Limited was incorporated in May twenty sixteen. Non banking NBFCs है, ठीक है, नॉन डिपॉजिटरी एनबीएफसी है, रजिस्टर भी आर वो तो आरबीआई से होगी होगी। यहाँ पर अब देखो business of investment into shares, stock, securities and providing loans to all kinds, ठीक है ना, हर तरीके के लोन प्रोवाइड करता है। स्टॉक मार्केट में जो स्टॉक्स का लेना देना होता है, ठीक है, सिक्योरिटीज से रिलेटेड, ये सारी चीज़ों से रिलेटेड कंपनी काम करती हुई नजर आती है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी का एयूएम जान सकते हैं, कंपनी किस तरीके से काम कर रही है वो जान सकते हैं, ठीक है, रेवेन्यू जान सकते हैं, ठीक है, recognize from the investment into shares and providing loans to all kinds. Company uh, earns interest income 89%, other income तो बात करें तो स्टॉक्स का जो यहाँ पर बिजनेस है उधर से कम ही पैसे आते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर 89% का जो रेवेन्यू है वो केवल लोन दे के ही इनका आता हुआ दिखाई देता है। तो एनबीएफसीज है, ठीक है, यहाँ पर आप देख जान सकते हैं इस कंपनी के बारे में, तो आपको पता चलेगा वर्थ ईवी व्हीकल फाइनेंस कर चुका है 350 प्लस करोड़ का, ठीक है ना। इतने टन्स ऑफ का टोटल कार्बन से रिलेटेड ये कंपनी काम कर चुकी है। 49 crore worth EV asset deploy on lease and 340 54 million green kilometres. तो यहाँ पर क्या है, ईवी से रिलेटेड यहाँ पर प्रोडक्ट्स यहाँ पर बनाते हुए नजर आते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं electrical vehicles, B to B finance करता हुआ नजर आता है, बी टू सी फाइनेंस करता हुआ नजर आता है, या इलेक्ट्रिक चार्जिंग से का इंफ्रास्ट्रक्चर भी ये कंपनी यहाँ पर we are enabling growth for charging point operate in the country, ठीक है, उसमें भी यहाँ पर फाइनेंस करता हुआ नजर आता है। स्वैपिंग बैटरी से रिलेटेड जो भी है उसमें फाइनेंस करता हुआ नजर आता है। तो कंपनी का क्या है, कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा काम करती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है, जो कि इनके नंबर्स में भी आपको दिखाई देगा, जो अब हम अभी आगे चलेंगे। तो यहाँ पर देखिए कंपनी का बिजनेस मॉडल की बात करें, अच्छा नजर आता है, सब कुछ अच्छा नजर आता है। और जो कंपनी आ, समय के साथ में चलती है ना, वो यहाँ पर अच्छा खासा ग्रोथ करती हुई नजर आती है और वो यहाँ पर इसके शेयर प्राइस में भी आपको दिखता हुआ नजर आएगा। तो वीडियो में और आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2016 में commence EV un unregistered finance in Delhi, ठीक है, 2017 में स्टार्टेड स्टार्टेड ईवी, 2019 में यहाँ पर देखें बी टू बी मॉडल में यहाँ पर शुरू किया, तो अच्छा खासा यहाँ पर काम कर रहे हैं, सिक्स एक्स ग्रोथ कर चुके हैं 2023 में। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, फाइनेंस से रिलेटेड जानते हैं और आप एक बार वेबसाइट को देखिएगा, समझिएगा तो समझ में आएगा। मार्केट कैप की बात करें 2477 करोड़ है, मतलब स्मॉल कैप है और हमारे चैनल का नाम ही I am Smallcap Investor है। तो ऐसी शेयर आपके सामने लाते रहते हैं, आप लोग भी हमारी हेल्प करते रहते हो, बताते रहते हो ये शेयर से रिलेटेड। तो, तो सबसे पहले इंडस्ट्री का पी 20 का है, इसका 200 का है। मैं हमेशा कहता हूँ पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, बट पी को इग्नोर भी नहीं करते, ठीक है ना। तो पी को क्या है, इग्नोर भी नहीं कर सकते। जब इतना पी हो जाता है तो ये पैसे कब बनते हैं, पैसे तभी बनते हैं जब पी का एक्सपेंशन होता है। क्या 200 से 2000 हो जाएगा, आपको ये क्वेश्चन पूछना है, ठीक है ना। तो 2000 होगा तो वो इतना हो नहीं सकता क्योंकि आर ओ सी आर ओ ई खास नहीं है, ठीक है ना। आज अभी भाग रहा है तो यहाँ पर पी इतना है तो वो ज़्यादा महंगा नजर आता है। तो ऐसे पी पे, ठीक है ना, और वो भी इतनी छोटी कंपनी पे मैं यहाँ पर दाव लगाने को तैयार नहीं हूँ जब इस चीज़ को देख लेता हूँ, ठीक है। पी के बेस पे काम नहीं करते, डेफिनेटली नहीं करते, बट इससे कुछ चीज़ें और सोची जाती है और भी बेहतरीन शेयर है। ऐसे शेयर, हाँ ये मुफिन शेयर मुझे अगर आ, बहुत पहले मिला होता, एक साल पहले मिला होता, तब मैं इसके बारे में सोच सकता था इन्वेस्ट करने से, बट अभी मैं यहाँ पर नहीं सोच सकता। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी OVERHEATED है। अब यहाँ से केवल निकला जाएगा, ठीक है, आपको फंसाया जाएगा और कुछ नहीं। 2.48% का डेट है जो हमें देखना नहीं है, क्यों? क्योंकि एनबीएफसी है। प्लेजिंग की बात करें कोई प्लेजिंग नहीं है। 176 का हाई है, 164 पे शेयर चल रहा है। 2.82% का यहाँ पर नेगेटिव रिटर्न है। ओके, यहाँ आज की रेट में। और फेस की वैल्यू की बात करें एक है और 31 का इंट्रेंसिक वैल्यू भी है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पर देखिए 2019 में जब आया था तीन रुपए का शेयर हुआ करता था, उसके बाद के यहाँ पर कंसोलिडेशन के बाद निकला और यहाँ पर पैसे बने। तो क्या है, ऐसे शेयर अगर इस रेंज में मिल जाए और पता चल जाए कि हाँ कंपनी की बैलेंस शीट में टर्न अराउंड हो रहा है और यहाँ पर ये शेयर निकल जाएगा, हाँ मुझे दिखाई देता, मैं यहाँ पर उस टाइम यहाँ पर खरीदता हुआ नजर आता, बट अभी सेंस नहीं बनता, ठीक है ना। एज अ इन्वेस्टर यहाँ पर मैं आपको सलाह नहीं दूंगा, बट स्टिल यहाँ पर बात करेंगे, अभी बहुत कुछ है बताने के लिए। तो यहाँ पर देखिए कंपनी का टर्न अराउंड, तो आपको दिखाई देगा कंपनी यहाँ पर एक करोड़ से ग्यारह चार बीच बीच में कम ज़्यादा होता रहता है, बट स्टिल यहाँ पर देखोगे तो 21 करोड़ का सेल्स होती हुई नजर आई है, ठीक है ना, जो ईयरली क्वार्टरली दोनों बेस पे अच्छा है। यहाँ पर हम बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंपनी का यहाँ पर अच्छा है, ठीक है। मार्जिन कंपनी के हाईएस्ट हाईएस्ट एवर तो नहीं कहूँगा, बट अच्छे खासे आए हैं। एज वेल एज कंपनी का नेट प्रॉफिट की बात करें वो भी अच्छा खासा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो सारे पॉइंट क्या बता रहे हैं, सारे पॉइंट बता रहे हैं कंपनी यहाँ पर अच्छी है, ठीक है, और शायद एक दो क्वार्टर के रिजल्ट और अच्छे आ सकते हैं। ईयरली बेस पे बात करें कंपनी की 2020 में 19 में शुरुआत हुई और वहां से आप देखोगे तो कंपनी ने अच्छा यहाँ पर शुरुआत करती हुई नजर आई है। रिजर्व्स की बात करें कंपनी के पास अच्छे खासे रिजर्व्स भी है, आ, ओके, कंपनी के पास अच्छे खासे रिजर्व्स भी दिखाई देते हैं, बट साथ साथ बॉरोइंग भी बढ़ी है, जो कि कंसर्न वाली बात नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ पर उन्हीं चीज़ों से रिलेटेड कंपनी काम कर रही है। इन्वेस्टमेंट की बात करें 11 करोड़ का इन्वेस्टमेंट, 152 करोड़ रुपीस का कैश भी पड़ा हुआ है, ठीक है। कंपनी की बात करें तो कंपनी ने टू रेशो वन का 2023 में ही जुलाई में मतलब बोनस भी दिया है, तो यहाँ पर प्राइस क्या था और भी ज़्यादा ऊपर था। स्प्लिट की बात करें 2023 में स्प्लिट भी दिया है, ठीक है, दो की फेस वैल्यू एक में किया है तो स्प्लिट भी दे दिया, बोनस भी दे दिया, ठीक है, डिविडेंड भी दे रही है, यहाँ पर मर्ज डीमर्ज भी हुआ है A B A P M fine Finvest के साथ। तो ये सब चीज़ें हमें क्या है सोचनी है, ठीक है ना। तो OVERHEATED दिखाई देता है, नेगेटिव कैश फ्लो है। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर्स यहाँ पर 67 से 58% बचे हैं, तो क्या है प्रमोटर्स यहाँ पर निकलते हुए नजर आ रहे हैं। एज वेल एज डीआईएस की बात करें, डीआईएस ने जो यहाँ पर इन्होंने बेची है वो हिस्सेदारी इन्होंने यहाँ पर खरीदी है। पॉजिटिव बात है डीआईएस, डीआईएस में भी नाम देखोगे इनकॉन, इंडिया प्राइस Incofin India progress fund as well as public की बात करें, पब्लिक के पास शेयर कम हुए हैं जो कि अच्छी बात है, ठीक है। यहाँ पर यहाँ पर प्रमोटर्स है जो उनको उन, वो यहाँ पर शिफ्ट हुए और कुछ नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे तो अभी भी कुछ लोगों के पास यहाँ पर अच्छे खासे शेयर है, सत्ताईस पच्चीस एक परसेंट के शेयर यहाँ पर दिखाई देते हैं। बाइंग सेलिंग की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो प्रमोटर्स ने चौबीस रुपये और तेईस रुपये के एवरेज करके अच्छे खासे यहाँ पर पैसे बनाए हैं। यहाँ पर भी आपको चीज़ें दिखाई दे जाएंगी, ठीक है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न अच्छी नजर आती है, डिसेंट नजर आती है, ठीक है। बट कुछ चीज़ों को और देखा जाता है, वो चीज़ों को आपको मिस नहीं करना है, देखना उस पर भी ध्यान देना है। चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor channel को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट और नोटिफिकेशन को ऑन, और बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, हमेशा याद रखिएगा ड्यू डिलीजेंस आपको करनी है और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की हेल्प लेनी है। इन नंबरों को नोट करके आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। कोर्स से रिलेटेड एज वेल एज हमारे साथ काम करना चाहते हो तो उससे रिलेटेड भी आप यहाँ पर पूछ सकते हो। तो Mufin Green Finance Limited की अगर हम बात करें तो जब अगर ये शेयर हमें पहले पता होती, ठीक है, क्योंकि हर एक शेयर की तरफ आठ हज़ार कंपनी की तरफ नजरें नहीं बना सकते, अगर तब पता होती डेफिनेटली हम उस टाइम यहाँ पर लेते, बट अभी हम देखें तो शेयर ऑलरेडी OVERHEATED है और यहाँ से आप देखोगे पिछले चार पाँच महीने में ही यहाँ पर ये चार गुना शेयर हो चुका है, ठीक है। चालीस रुपए से यहाँ पर एक सौ बहत्तर रुपये हो चुका है, तो सेंस नहीं बनता है जब इतना महंगा हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर आप देखोगे ना तो कुछ नहीं, ऑपरेटर यहाँ पर देखो, ये ऑपरेटर, ये देखो ऑपरेटर, जब ऑपरेटर ऊपर ले गए हैं ना तो फिर जिनके पास बड़े शेयर हैं जब निकलना शुरू किया तो यहाँ पर से बेचते हुए नजर आएंगे। तो आ, आपको खुद यहाँ पर आ, ध्यान रखना है कि पैसे कब बनते हैं जब आप नीचे खरीदो। नीचे का मतलब ये भी नहीं है कि आप बिल्कुल ही यहाँ पर लेके रखो और फिर वेट करो सालों का, नहीं, आपको यहाँ पर क्या करना है, वेट करना है। सिंपली ऐसी जगह पर एंट्री करनी है कि आपने लिया और तुरंत ही यहाँ पर तेजी होती हुई नजर आई और आ, पैसा यहाँ पर बनता हुआ नजर आया। तो वही चीज मैं आप समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी यहाँ पर लेने का कोई सेंस नहीं बनता है, चाहे यहाँ से ये शेयर एक सौ तिरसठ से एक हज़ार तिरसठ हो जाए, ठीक है, मैं इसे हाथ नहीं लगाऊंगा क्योंकि मेरे जो रूल्स है, सेट ऑफ रूल्स होते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम पैसा लगाते हैं, बनाते हैं, ठीक है। क्योंकि स्टॉक मार्केट का पहला रूल है पैसा ना खोना, ठीक है ना, पैसा बनाना दूसरा रूल है। तो यहाँ पर पैसा खोना नहीं है, पैसा बनाना है, ठीक है। धीरे धीरे बनेगा, कोई परेशानी नहीं है, एक साथ नहीं बनाना है, ठीक है ना। आ, कहीं मैं पैसा को नहीं खाने वाला, खाना खा, खा पेट कम केवल खाने से ही भरेगा। तो याद रखिएगा, शांति से आराम से सोच समझ के यहाँ पर देखिएगा। स्टिल अगर कोई यहाँ पर ले भी रहा है तो एक स्टॉप लॉस लगा लीजिए एक सौ पचास रुपए के आसपास का, ठीक है। और एक सौ पचास पे आएगा तो याद रखिए लोअर सर्किट लग के ही आएगा, फिर उसके बाद निकलने का मौका भी नहीं मिलेगा। तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके ही यहाँ पर चीज़ों को देखना है। मैं यहाँ पर एग्री नहीं करता हूँ इस पर। जिन्होंने भी मेरे से क्वेश्चन पूछा था, आंसर is no, ठीक है ना, कोई सेंस नहीं बनता। बाकी आप अपने हिसाब से देखिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, चीज़ों को ध्यान से देखे और पढ़े, उसके हिसाब से देखे। स्टिल आपकी कोई क्वेश्चन है आप COMMENT कर सकते हो, ठीक है, और उससे रिलेटेड हम यहाँ पर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। अगर कोई चीज़ अच्छी नजर आएगी, ये चीज़ अच्छी थी तो मैंने यहाँ पर आपको बताया, बट OVERHEATED थी तो यहाँ पर नो। और चैनल को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट और इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हो, साथ में काम करिए। ऐसे अच्छे अच्छे शेयर है जो अंडर वैल्यू नजर आते हैं, जिनमें वैल्यू छुपी हुई है, जो यहाँ पर पैसे बनाते हुए नजर आएंगे, तो उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें कर लेंगे। So thank you so much, God bless.